बॉर्डर पर मुटभेड चल रही है ये बड़ी खबर इस वक्त की सुबह दस बजे से लगातार नकसलियों और सुरक्षा बलों की मुटभेड जा रही है बार है नकसली जो खबर आ रहे हैं बार है नकसली अभी तक धेर कर दिये गए हैं मौके से बड़ी मात्रा में हतियार भी बरामत किये गए हैं जिनका इस्तिमाल नकसली करते हैं सुबह दस बजे से जारी मुटभेड में बड़ी सफलता जो जानकारी मिल पा रही है मिली है सुरक्षा बलों को किम नाराण शर्मा हमारे साथ जोड़ गए हैं किम बड़ी खबर बारामत नकसली देर किये गए हैं अगर तो और क्या जानकारी जी देखें आग जो है शत्तिवर और महराष्ट कीमा पर जो मुटभेड हुआ है उसमे एक बड़ा अपडेट निकल कर सामने आ रहा है कि मुटभेड के दौरान जो है बारा नकसलीों को जवानों ने मार गिराया है हाला कि एक जवान घायल हुआ है और उसके बहतरी इलाग से लिए उसे बाहर रिफर किया गया है लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि इस एंकाउंटर में बारा नकसलीों को जो है मुटभेड में किसी प्रकार से नक्तलियों को लुखसान भी पहुच रहा है जी जे और लोटूंगा के बनारण आपके पास और चुक्कि महराश्ट बॉर्डर पर ये मुटभेड चल रही है देवेंद फरनवीज क्या कुछ कह रहे हैं सुनेंगे गर्चिरोली पुलीसान ने सी सिक्स्टी ने एक मोठा ऑपरेशन के लिला है यह ऑपरेशन मदे बारा माओ आध्यान ना यह मसदनी पाठोना से काम आज अपले पुलीसान ने के ला है खिम नारायन शर्मा हमारे साथ लगातार बने वे खिम माराष्ट पुलिस की भी या कहें की सरकार की भी नज़र एस मुटभेड पर अगर वहां से भी संभावे की मदद की दरकार होगी तो मिलेगी जी देखिए जिस परकार से नक्तलियों पर नकेल कतने के लिए जो महराष्ट सरकार और 36 गड़ की सरकार लगी हुई है और उसमें जो है लगातार जो है जवानों को सफलता भी मिल रही है तो कहीं न कहीं अगर जो पहेटा की बात आती है तो दोनों सरकारे मिल कर जो है इन नक्तलियों को खतम करने में जो है सरकारों की जो गुमी का है वो कहीं न कहीं नजर आ रही है और जो जवान है वो लगातार जो है इन शेतरों में सर्चिंग अभ्यान कर जो है नक्तलियों के कमर तोड़ने का काम कर रहे हैं जी बिलकुल लगातार नकसलियों की कमर तोड़ने का काम हो रहा है खिमना राइन बारहे नकसली अगर वाकई धेर हुए है तो ये वाकई बड़ी सफलता सुरक्षाबलों के लिए कही जाएगी क्या और जानकारी मिली कितने नकसली वहाँ हो सकते हैं जिनकी घेराबंदी की गई है और दूसरा किसी और जवान को तो कोई शती नहीं खेमना रहे हैं? मार गिराया है और जो है नक्तलियों की अच्छी खासी जो संक्षा वहाँ पर मौजूद थी आला कि कई नक्तली जो है जंगल की आर लेकर वहाँ पे भाग निकले हैं और अब जो है साम का वक्त भी हो चुका है और जो है सर्चिंग पार्टी को मदद के लिए वहाँ पर अत्रिक्त बल भी भेजा गया है तो हो सकता है कि वहाँ मौजूद जो नक्तली हैं उनको घेरने का प्रयास किया जाएगा और जो है तर्चिंग पार्टी जो मुढवेर के सामील है उस पार्टी को बाहर निकालने में ये अत्रिक्त बल काम आएंगे जी बिल्कुल खेब आप बता भी रहते हैं कि चुकि मौसून का मौसम है और जब अधेरा हो जाता तब भागने के प्रयास भी होते हैं अक्सलियों के बच निकलने की संभावना जादा होती हैं ऐसे भी कोई नई रण नीती भी सुरक्षा भल अपनाते होंगे इस मौके पर जी देखें अब तक जो है मांसून सत्र में जो है सर्टिंग अभियान को बंद रखा जाता था लेकिन अब जो है जवानों को पूरी तरीके से तैयारी करवा कर रखी गई है और अभूजमार के जंगल हो या महराश एरिया के जंगल हो या कहा जाए देवते लंगाना वाल रख सुके हैं और नकसलियों को कही भागने का मौका भी नहीं मिल रहा है और कहीं न कहीं से जवान इनको घेर कर जो है इनको मार गिरा रहा है जी बिल्कुल खिमनाराण अभी जहां ये मुटभीट चल रही है आप बता भी रहे थे कि भई ये बहुत ही दुर्गम इलाका है और ये दरसल जहां नकसली अपने आपको सुरक्षित मानते थे अगर इनकी मान्द में सुरक्षा भल घुस रहे हैं तो फिर ये क्या संकीत देता ह जी देखिए जीस प्रकार से जवान जो है अभूज मार के जगल में अपना बेस केम बना कर बैट गये हैं उससे नकसलीों को कही न कहीं डर और भै व्याप्त हो चुका है और वहां से बाहर निकलने का प्रयाद कर रहे हैं लेकिन जो है जो जगल से बाहर निकलते ही जो है जवानों के साथ भीड जाते हैं और भीड में जो है नकसली अब मार गिराया जा रहे हैं पहले भी जो है सर्किंग अभियान चलाया गाता था लेकिन इतने अंदर तक घुस कर जो है जवान नकसलीों को नहीं पहुँच पाते हैं लेकिन अब जो है जो सुरक्षाबल के जासों में घुस घुस कर जो है नकसलीयों के मान में घुस कर जो है नकसलीयों को मार गिराने में जो है लिखाई दे रहे हैं। विरोधिया भी अभ्यान के लिए अपनी एक इस्पेसल पौलिस की फोर्स बनाई हुई है जिसमें जो है स्टी सिफ्टी जो है इसे कहा जाता है स्टी सिफ्टी के जो जवान है इस सर्चिंग अभियान में सामील है और महराश्ट मातिजेब गर्द किरॉली जीले जीला के जो जीला पुलीस बल के जो जवान है वो इसमें सामील है और बड़ी संख्या में आज जो है इन्हों ने सर्चिंग अभियान में अपनी 12 नक्सलियों को मार ही रहा है बिल्कुल तो क्या ये गुंजाइश है या आशंका हैं क्या कि ये 36 गार बॉर्डर क्रॉस कर महरास्ट में भी चले जाएं सुरक्षित वहाँ से भी घिरने की कोई कोशिश होगी फिर इन नक्सलियों को ये दे कि नक्सलियों को इतलिए वो स्टेरिया को सुरक्षित मानते थे क्योंकि वो अभूजमार का जंगल है पुझमार का जंगल काफी बुरुगम और पाहडी चेतर होता था और कई राज्यों की सिमाएं वहाँ पर मिलती है जैसे 36 गर है महराष्ट है और कुछ ही दूरी पर तेलंगाना इस्टेट की भी सिमा वहाँ पर मिलती है तो लक्तली अक्सर यह होता था कि जैसे 36 गर की उरक् कार उनको भागने का अच्छा मौका मिल जाता था लेकिन अब जो है नक्सलियों को पूरी तरीके से अब चारों तरफ से घिरने के लिए जो जवान तैना थे बिल्कुल यानि कि गुझाईश बहुत कम बचे नक्सलियों के पास बच निकलने की एक तरफ महरास्ट की तरफ से भी दबाव है महराज गर्चेरॉली में अगर जिकर करें तो खुद दिविन फर्नवीज ने बयान दिया बताया चीजों को यानि कि महराज की तरफ से भी जो जवान है वो दबाव बनाए हुए हैं और यहां भी गर्चेरॉली में सुरक्षा बल लगातार दविश दे र लाए गया था बेतर इलाज के लिए लेकिन अभी अच्छी बात यही है गनिमत यही कि कोई बड़ी कैजोलीटी सुरक्षा बलों की तरफ से भी सामने नहीं आई है और यह होना भी चाहिए कि बगएर किसी जवान को कोई या नुकसान पहुँचाए ऐसे ऑपरेशन अगर अंजाम तक पहुंचते हैं तो यह बहुत मैत्पूर होता है किम नाराण इसी के मदेन नजर समय समय पर जवानों ने सुरक्षा बलों ने रणनीती बदली भी है ताकि कैजोलीटी जादा ना हो खिम नाराण नकसलियों से वो लोहा लेते रहे और नकसलियों को ही अधिक से अधिक नुकसान पहुँचे और वो जो है जो है मुख्यधारा की और जूरने के लिए वापास आए जी बिलकुल बिलकुल दूसरा थोड़ा ये भी समझाएगा कोबरा बटालियन या डी आर जी जो इनके ज इस्थानिये जवानों की तैनाती होती है या फिर भरती होती है इसका फाइदा भी अब ऐसे मोर्चों पर मिल रहा है ये बिलकुल कहा जा सकता है क्योंकि जो इस्थानी जो रहते हैं वो इस्थानी अपने लोकल भाता को समझते हैं लोगों को जानते हैं और जो भॉगवली छेतर है उस सब चीजों को समगते हैं इसलिए जो है लोकल लोगों की पुलीस में भर्ती कर एक बटालियन बना दिया जाता है जैसे डियार की है, कोबरा बटालियन है, कोया कमांडो है इस तरीके से बत्तर में जो जंगलों में जो है ये अपना जो है तर्चींगा भियान चलाते हैं और जो पुरच्छावल के जवान